नमस्कार दोस्तों, Electrical work-LearnEasy में आप सबका फिर से स्वागत है। Motor का Efficiency कितना है कैसे पता करें? सभी को पता होगा कि सिंगल फेस में चलने वाले Motor भी होते हैं और थ्री फेस में चलने वाले Motor भी होते हैं। तो आज हम थ्री फेस में जो Motor चलाया जाता है उसका Efficiency निकालना सीखेंगे। ओके, मान लीजिए कि आपके पास एक Motor है जो थ्री फेस लाइन पे चलता है और वो Motor 20 किलोवाट का है। ओके, और वोल्टेज 415 वोल्ट का है और जो पावर फैक्टर है वो 0.85 है। ओके, और जो Motor का करंट रेटिंग है, जो करंट वो लेता है वो 37 एम्पियर का है। ओके, आप मान के चलिएगा। अभी आपको Motor का Efficiency निकालने के लिए पहले जो उसका लोड है यानी 20 किलोवाट का है, किलोवाट को आपको वाट में कन्वर्ट करना है। ओके, जैसे 1 किलोवाट का 1000 वाट होता है तो 20 किलोवाट का 20,000 वाट हो जाता है। ओके, चलिए अभी हम formula लिखते हैं। Efficiency का formula होता है P यानी watt power divided by root three into voltage into current into power factor. Okay, अब हम फॉर्मूले पर उनका वैल्यू डालेंगे। ओके, Motor का जो पावर था वो 20 किलोवाट था, तो उसको हमने वाट में कन्वर्ट किया था तो 20,000 वाट हो गया था। तो P के जगह पर हमने 20,000 डाल दिया है। उसके बाद डिवाइडेड बाय रूट थ्री को जब आप रूट हटा देते हो तो 1.732 वैल्यू आता है। उसके बाद जो वोल्टेज है वो 415 वोल्ट है क्योंकि थ्री फेस लाइन में चल रहा है, और I means current, जो करंट था Motor का वो 37 एम्पियर का था, और लास्ट में जो पावर फैक्टर था वो 0.85 था। अभी जब हम नीचे वाले सारे वैल्यू को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये वैल्यू निकल आता है 20,000 divided by 22605.63। Okay, ये वैल्यू निकल आता है। और जब हम 20,000 को दूसरे वैल्यू से डिवाइड करते हैं तो ये वैल्यू निकल आता है 0.88। ओके, इसी को हम Efficiency बोलते हैं। जो थ्री फेस का आप 20 किलोवाट वाला Motor चला रहे हैं वो 0.88 यानी 88% एफिशिएंटली काम कर सकता है, क्योंकि जो Motor होता है वो इंडक्टिव लोड होता है तो 100% बिजली का इस्तेमाल वो नहीं कर पाता है। ओके, तो वो सिर्फ 88% बिजली का इस्तेमाल कर पाता है। जो रिमेनिंग पावर होता है इलेक्ट्रिसिटी का वो उसके कंडक्टर्स वगैरह को हीट करने में ही चला जाता है। ओके, होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि थ्री फेस motor का Efficiency किस तरह से निकालना है और Efficiency का मतलब क्या होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करना टोटली फ्री है। और आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद मेरा चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, मुझे मोटिवेट करने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए। Thank you very much. आप सबका दिन बहुत ही शुभ रहे, अच्छा रहे।